नमस्कार मैं सुशला गोवा मा की रस्वय में आप सबको स्वगत करती हूं आज गोवा मा की रस्वय में आम का आइस्क्रीम बन रहा है खाने के लिए बहुत स्वादिश्ट है दो आम का आइस्क्रीम बनाने का विदी बता रही हूं दो आम लेना है मिल्क पोडर लेना है कौन सा कंपनी का भी मिल्क पोडर ले सकते है क्रीम लेना है नहीं तो मले ले सकते है शक्कर लेना है दो आम लेना है आम का उपर का चिलका काड़ कर बारिक बारिक काट लेना है बाद में वो आम मिक्सी में डाल कर पेस्ट लेना पड़ता है अभी आम काट रही हूँ आम कट करके हुआ है मिल्क पोडर लेना है एक बॉल में डालना है एक बॉल के नजदिक डाल लेना है मिल्क पोडर एक बॉल के नजदिक क्रीम डाल लेना है घर में मले है तो मले भी डाल सकते है एक बॉल में आम कर पोड़ता तो में टक्वक्वक्वक्वेदाए एक पलमे स्वीय तो एक बॉल में ठाल सकते हैं एक बोल में थोड़ा डूर डाल लेना है, उसमें मिल्क पोडर डालना है, मिल्क पोडर सब पिगल जाना चाहिए, दूर में सब मिक्स होना चाहिए मिक्सी जार में आम डाल लेना चाहिए, मिक्सी जार में आम डाल लेना चाहिए, कट किया हुआ आम डाल लेना चाहिए, क्रीम डालना चाहिए, दूर में मिक्स केया हुआ, मिल्क पोडर डालना चाहिए, शक्कर डालना चाहिए, आपके स्वाद अंसार, मैंने हाँ, चार चमर शक्कर डाला है, आपको मीटा जादा चाहिए, तो ज्यादा शक्कर डाल सकते हैं, आम ज्यादा मिटा रहे तो कम शक्कर डालना पड़ता है, अब मिक्स्ची में ब्लेंड करना है, थोड़ा देर तब, है कि अब आधे ह् दूाहिए, आपके स्वादाए, इस्टा प्रवादा सॽार्प्णान करें अभादा है, आपको झाल झाल अच्छे से ब्लेंड हुआ है अभी एक बॉल में काड़ना है बाद में 7-8 गंटे के लिए फ्रीज में लगना है बाद में आईस क्रीम बन जाता है अब प्रीज में रखना है एक 7-8 गंटे के लिए आईस क्रीम बन गया है वीडियो देखने के लिए गोवा मा की रसोई तरफ से नमस्कार और धन्यवाद जाए एक से लिए रखने के लिए एक लिए गए टाए पार और बनाव के लिए लिए रगना है झाल झाल